इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड पुलिस अवर निरीक्षक 2017 में पूछा गया khortha का क्वेश्चन पेपर। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं और इसका आंसर भी साथ में आपको टिक लगा हुआ दिख रहा होगा। तो आइए शुरू कर रहे हैं। देखिए, झारखंड पुलिस अवर निरीक्षक मतलब होता है कि झारखंड पुलिस सब इंस्पेक्टर, और इसी टाइप का सेम क्वेश्चन आपका JSSC jharkhand police constable और झारखंड जेपीएससी सीजीएल में पूछा जाता है। तो अगर आप इसको पढ़ते हैं तो ये आप चाहे झारखंड का khortha का कोई भी एग्जाम दें, कोई भी लेवल का, इसी टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। तो पहला है नदी नाला कैसन शब्द लागे। तो नदी नाला सहचर शब्द लागे, मतलब कि जो होता है ना, जैसे कि सूरज चांद, माता पिता, बस उसी तरह के सहचर शब्द। तो नदी नाला कैसन शब्द लगे? सहचर शब्द लगे। मैं khortha और हिंदी दोनों भाषाओं में समझाऊंगा। आंधार कर उल्टा अर्थ हवे है, तो मतलब अंधेरा का उल्टा अर्थ क्या होता है? तो इंजोर। आंधार हमने नहीं कहा है अंधारिया रात लारी, इंजोरिया रात लारी, तो आंधार कर उल्टा अर्थ वो है इंजोर, यानी कि अंधेरा का विपरीत अर्थ हो गया इंजोर। अगला है उपसर्ग पर प्रयोग शब्द कहाँ करल जा है। उपसर्ग का प्रयोग शब्द में कहाँ पे किया जाता है? तो शब्द के आगे में, तो यहाँ पे हो जाएगा शब्द के आगू में करल जा है, शब्द कर आगू में करल जा है। आगू जेठानी शब्द के पुल्लिंग बतावा। तो जेठानी शब्द कर पुल्लिंग भेव है जेठ, की भेव है? जेठ। आगू है पांचवा क्वेश्चन, कौन उल्टा अर्थक संगे मिलल है? तो उल्टा अर्थक संगे की मिलल है? देखा यहाँ करी टोपरा डाभर, टोपरा और डाभर। टोपरा मतलब छोटा खेत और डाभर मतलब बड़ो खेत, बुझे ना? हाँ, तो दोस्तों टोपरा का अर्थ होता है छोटा खेत, एक छोटा जो एक से दो डिसमिल, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच डिसमिल होगा। और डाबर मतलब बड़ा खेत जहाँ पे एकड़ों की ज़मीन होती है, ठीक ना, तो उसको डाबर कहते हैं। अगला है सबरनाखा नदी झारखंड एक सबले बड़ नदी है, एकर में कौन संज्ञा है? तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि स्वर्ण रेखा जो नदी है झारखंड की सबसे लंबी नदी है, इसमें कैसा संज्ञा है? तो यहाँ पे व्यक्तिवाचक संज्ञा है, क्योंकि स्वर्ण रेखा एक विशेष प्रकार की नदी है। अगर यहाँ पे होता नदी कि झारखंड नदी, नदी कैसन संज्ञा लगे, तो नदी एक जातिवाचक संज्ञा लगे। लेकिन सबरनाखा नदी चाहे दामोदर नदी, विशेष नदी कर बात करल जाए कोनो नदी कर, तो नदीटा हो जाए है व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक। तो इटा का आंसर हो जाते है बी। आगू देखल जाए तो सात नंबर क्वेश्चन है कि बालपन बालपन शब्दे कौन संज्ञा प्रयोग हवे है? तो बालपन शब्दे कौन संज्ञा प्रयोग होव है? तो बालपन में जे संज्ञा का प्रयोग भेव है ओकरा कहल जा है कि एकरा कहल जा है भाववाचक संज्ञा। मतलब कि भाववाचक संज्ञा मतलब कि ईटा के कोनो पकड़ल नहीं जाए, जैसे कि बालपन यानी कि बच्चे का जो बचपना होता है वो, बुढ़ापा, जवानी, ये सब कैसा संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा, ठीक है, जिसे हम केवल एक अनुमान ही लगा सकते हैं, महसूस ही कर सकते हैं, ठीक ना। तो यह कैसा संज्ञा है? भाववाचक यानी कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन। दर्द, हमनी नहीं कहे दर्द, दर्द कैसन संज्ञा ले? भाववाचक। पीड़ा, खुशी, गम, ये सब भाववाचक संज्ञा लागे, ठीक ना। आगू है लोटा डोरी। लोटा डोरी कौन समास कर प्रयोग करल गेल है? तो लोटा डोरी में द्वंद्व समास कर प्रयोग करल गेल है। आगू देखल जाए तो पनिया बड़ी धीपल है। पनिया की है? बड़ी धीपल है। जो पानी है वह बहुत गर्म है। पनिया बड़ी धीपल है बाइक के धीपल शब्द एक अर्थ बतवा। तो धीपल सब, धीपल का मतलब क्या होता है? गरम। धीपल के हमने की कहे? गरम। तो देखिए दोस्तों, ओम देखिए अभी खाना खा के उठा हूँ तो इसलिए हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि खोरठा अगर आप रख लेंगे और मेरे साथ अगर पंद्रह दिन तक क्लास कर लेंगे, पंद्रह दिन तक बस बीस से पच्चीस मिनट का वीडियो देख लीजिएगा, तो मैं यकीन के साथ बोल रहा हूँ कि आपकी खोरठा जो है सिक्सटी परसेंट एबव आएगा, बस हंड्रेड परसेंट। देखिए दोस्तों, खोरठा बहुत ही ईजी होता है, बहुत ही ईजी। तो आइए देखते हैं। अध पेंद्रा, अध पेंद्रा मुहावरा का सही अर्थ वो है। अध पेंद्रा का मतलब होता है काम के आधा करे, मतलब बोल देंगे काम आध पेंद्रा करे कि किनाल छोड़ देला री, इसका मतलब हुआ कि काम को आधा करके क्यों छोड़ दिए हैं, ठीक। तो आध पेंद्रा का मतलब क्या होता है? काम को आधा करना। आप लोगों ने अगर आप खोरठा गांव घर में बोलते होंगे आपके एरिया में, तो आप बहुत ही इजीली इसका आंसर देते होंगे, बिना पढ़े इसका आंसर आप दे सकते हैं, ऐसा सब्जेक्ट है। अगला है अन। अन प्रत्यय से बनल शब्द के पहचान करा। तो अन सब, अन प्रत्यय से बन शब्द के पहचान करा। तो यहाँ पे हो जाएगा ये तीनों, यानी कि अनगुत, अन से अनगुत, लास्ट में हम तू गुत लगा दिए तो अनगुत हो गया। अनगुत मतलब सुबह सुबह का समय। अनका, अंकुर, ये तीनों शब्द बन सकते हैं। तो यहाँ पे सभी हो जाएगा, यानी कि इनमें से सभी, ऑल ऑफ these English में बोलेंगे। अगला है चिकन मुहा। हम लोग नहीं है बहुत चिकन मुहा बने हैं, खाना चुपचाप। चिकन मुहा मतलब कि मुहावरा कर अर्थ की हवे है, तो चिकन मुहा का मतलब होता है बेस बेस खाए वाला। हम लोग नहीं कहते घर बहुत चिकन चिकन तर मुंडे घुसो, मतलब कि बहुत चौक चौक <laughs> चौक चौक, मतलब कि बहुत अच्छा अच्छा आप खाना चाहते हैं व्यंजन, लेकिन उसी को बोलते हैं चिकन मुहा। लेकिन सब कुछ खाना चाहिए, ठीक ना, बेस बेस खाए खोजे वाला चिकन मुहा। अगला है विद्वान के खोरठाई कहल जा है। विद्वान के खोरठा में की कहल जा है? तो बुधगर। नहीं तोर बेटा तो बड़ी बुधगर आओ, मतलब कि बहुत दिमाग वाला आदमी, बुधगर, विद्वान, ठीक ना। नेक्स्ट आता है हमारा जे शब्द संज्ञा आर सर्वनाम कर गुण भाव बतवे है ओकरा कहल जा है। ओकरा की कहल जा है? ओकरा विशेषण कहल जा है। तो हम लोग हिंदी में बोलते हैं ना कि जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम का गुण भाव दोष बताता है उसे विशेषण कहते हैं। बस उसी तरह है विशेषण, ठीक। नेक्स्ट है आपका दू बटिया शब्दे कौन समास कर प्रयोग हवा है? तो दू बटिया शब्द में जो है द्विगुण समास का प्रयोग होता है। देखिए प्रयोग को खोरठा में प्रयोग कहा जाता है और शब्द को शब्द बोला जाता है, ठीक ना। इसे बहुत सारे वर्ड जान लीजिएगा आप, बस पंद्रह दिन आप रेगुलरली क्लास कीजिए मेरे साथ। अगला है सर्वनाम के कई गो भेद है? तो सर्वनाम कर छः गो भेद हवा है, ठीक। कई गो भेद हवा है? छः गो। प्रोनाउन हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में सर्वनाम को। अगला है इकर में कौन महापरान ध्वनि है ओकरा पहचान करा। तो इसमें कौन महापरान ध्वनि है उसको आपको पहचानना है। तो ख और घ जो है महापरान ध्वनि है। नेक्स्ट आता है आपका खोरठाई बहुवचन बनावे खातिर शब्द के जोड़ल जा है। की जोड़ल जा है? ऐन आर बैन, ठीक। जैसे कि बचवन, बचवन हमनी नहीं कहे बचवन बुढ़वन, तो ऐन आर बैन जोड़ल जा है। छौवन, गिदरन, ठीक, गछवन, इसी तरह इसको जोड़ के हम लोग बना सकते हैं बहुवचन। अगला आता है खोरठा शब्द गोटा कर उल्टा अर्थ हवे है। गोटा कर उल्टा अर्थ की हवे है? तो खुचरा, यानी कि गोटा मतलब हो गया पूरा और खुचरा मतलब हो गया आधा अधूरा, ठीक। गोटा मतलब कि हम लोग बोलते हैं ना कि गोटा काम पूरा करी के तो क्या होगा, मतलब कि पूरा पूरी, पूरा एकदम कंप्लीट, और खुचरा मतलब कि आधा अधूरा। तो गोटा का उल्टा अर्थ क्या हो गया? खुचरा।
अगला है उड़द के उल्टा अर्थ हवा है, सॉरी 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 रौद, रौद के उल्टा अर्थ क्या हुआ है? तो हम लोग बोलते हैं रोद, रोद मतलब धूप, बोलते हैं बहुत रोद हो यार, इतने रोदे कहाँ जावे। इसका मतलब हो गया कि रोद का उल्टा होता है छाहर। क्या होता है? छाहर। धूप का छाँव होता है, बस उसी तरह रोद को भी छाहर बोला जाता है। बस थोड़ा सा हिंदी और खोरठा में बस थोड़ा सा अंतर है दोस्तों, बाकी कुछ नहीं है। खोरठा मैंने चार साल पढ़ा है और बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा मुझे। मैं शुरू में सोचता था कि इतना टफ होता है, लेकिन जैसे ही मैंने एग्ज़ाम दिया इतना अच्छा मार्क्स आया, आपको विश्वास नहीं होगा, एक सौ में अट्ठासी मेरा मार्क्स आया था, जबकि मैंने मुश्किल से एक से डेढ़ महीना पढ़े होंगे। जब भी एग्ज़ाम आता था एक से डेढ़ महीना प्रत्येक दिन दो घंटा पढ़ता था, इससे ज़्यादा नहीं, और अच्छा खासा मार्क्स आ गया। तो सोच लिया कि इजी सब्जेक्ट है। अगला है वर्णमाला दूसरा और चौथा वर्ण के वर्ण के कहल जा है। तो वर्णमाला का जो होता है दूसरा और चौथा वर्ण के क्या कहा जाता है? तो वर्णमाला के दूसरा और चौथा अर्थ को कहा जाता है महापराण वर्णमाला। क्या कहा जाता है? महापराण वर्णमाला। जो अभी हम लोग देखें ना घ और ख, बस उसी का उदाहरण था। अगला है संगे रहे, संगे संगे रहे कोई घरे नाय पारे, कोई धरे नाय पारे, संगे संगे रहे कोई धरे नाय पारे, बुझवल के अर्थ है। मतलब कि हम लोग बोलते हैं कि साथ साथ में रहिए, कोई आपको पकड़ नहीं पाएगा। तो इसका मर, मतलब क्या हुआ, अर्थ क्या हुआ? संगे संगे रहे कोई धरे ना पारे, हम लोग नहीं बोलते हैं, इसका मतलब होता है छाया। आपका आपका जो छाया बनता है जब आप धूप में जाते हैं आपके साथ साथ रहता है, लेकिन उसको कोई पकड़ नहीं पाता है। कोई पकड़ पाया अपनी छाया को? अपनी छाया को कोई पकड़ नहीं पाया है, ठीक ना। तो यहाँ पे आत्मा मन ये सब नहीं दे दीजिएगा, छाहर होगा, ठीक ना। छाहर मतलब अपना छाया। नेक्स्ट आता है आपका खोरठा वर्णमालाएं कई गो हर स्वर्ग वर्ण है। तो खोरठा माला में कई गो हर स्वर वर्ण है? तीन गो। अगला है दोस्तों, देखिए आप लोग का एग्जाम जो है ये खोरठा का पेपर झारखंड पुलिस में 300 मार्क्स का होगा, यानी कि 300 नंबर का होगा। 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का होगा। और उसमें अगर आप गलत करेंगे तो नेगेटिव मार्किंग भी होगा, एक नंबर आपका कट जाएगा प्रत्येक तीन क्वेश्चन गलत करने पर। तो अगला है लेरू कर सही बहुवचन की हवा है। तो दोस्तों लेरू किसको बोलते हैं? गाय का जो बछड़ा होता है उसको हम लोग लेरू बोलते हैं, ठीक ना। तो लेरू का बहुवचन है वो है लेरुअन। अभी हम लोग बच्चे हैं कि ऐन और बन लगा के खोरठा में बहुवचन बनाया जाता है, तो लेरू का हो जाएगा लेरुअन, यानी कि बहुत सारे बछड़े। अगला है खोरठाई कई गो स्वर वर्ण कर प्रयोग हवे है। तो खोरठा में आठ प्रकार का जो है स्वर्ण वर्ण का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है आपका खोरठा भाषाएं तालव्य स उसी कौन शब्द के लिखल जा है? मतलब कि खोरठा भाषा में तालव्य स के अवजी, मतलब कि इसके बदले में खोरठा भाषा में तालव्य स के बदले में कौन सा स का प्रयोग किया जाता है? तो एक चीज़ मैं बता देना चाहूँगा कि खोरठा भाषा में चाहे आप तालव्य स लिखें, चाहे आप मूर्धन्य स लिखें, चाहे आप दंत स लिखें, सभी में खोरठा में केवल एक ही स का प्रयोग होगा, ये स दंत स, ठीक ना। स से सपेरा लिखते हैं ना, बस इसी स का प्रयोग होगा। तीन गो स होते हैं, तालव्य स, मूर्धन्य स, दंत स, में से केवल यही स का प्रयोग होगा पूरे के पूरे खोरठा का सिलेबस में, ठीक ना। अगला है पठियर शब्द के पुल्लिंग रूप हवा है। <laughs> तो देखिए जो बकरी का बच्चा होता है, जो मादा होती है, ठीक ना, उसको पठियर बोलते हैं। आप सभी को मालूम होगा, पठियर का मीट खाए होंगे आप लोग, बड़ा अच्छा लगता है ना। तो उसका पुल्लिंग शब्द क्या होता है? तो पठियर का पुल्लिंग होता है पठरू। क्या होता है? पठरू। पाठा मत दे दीजिएगा। देखिए खोरठा का ऐसा ही शब्द है जिसमें आपको इंटरेस्टिंग आएगा। तो पठियर शब्द के पुल्लिंग रूप की हवा है पठरू। अगला है आपका बाता बाती पैदे कौन समाज है? तो बाता बाती पैदे कौन समाज है? अव्ययीभाव समाज। अव्ययीभाव समाज। ये सब जब हम खोरठा ग्रामर पढ़ाएंगे आपको तो सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। बे, हम लोग नहीं बोलते हैं बे उपसर्ग से बनल खोरठा शब्द लागे, तो मतलब कि बे को क्या जोड़ने से खोरठा शब्द बनेगा? तो बेसार, बेसार कोई शब्द है? नहीं है। बेनाई, कोई नहीं, यहाँ पे मतलब कि इनमें से कोई नहीं। बेतुक, और ये है बलुराहा, तो यहाँ पे बेलुराहा हो जाएगा, ये बलुराहा नहीं होता है, बेलुराहा होता है। तो बे लगा के हम लोग बेलुराहा बना सकते हैं। मतलब कि जिसको काम करने का थोड़ा सा भी ढंग नहीं हो, हम लोग नहीं बोलते हैं बेलुराहा लगे रहते हैं तो कुछ ढंग न हो, मतलब कि आपके काम करने का कोई भी ढंग नहीं है, कोई भी अंदाज नहीं है। तो बे लगा के हम लोग बेलुराहा उपसर्ग बना सकते हैं। तो बोल रहे हैं कि बहुत ही इजी होता है खोरठा। अगला है एकर में कौन शब्द टा खोरठा शब्द लागे? तो देखिए भिनसार, अजवायर, बिहान, ये सभी जो है खोरठा का शब्द है। भिनसार मतलब होता है अर्ली मॉर्निंग, यानी कि आपका भोर भोर का समय। अजवायर का मतलब होता है जिसका कोई काम धंधा नहीं है उसको बोलते हैं अजवायर से बैठी रहना यहाँ करी, ठीक ना। और बिहान का मतलब होता है सुबह, सुबह। तो आप, आप बोलिएगा गुड मॉर्निंग तो बोलिएगा बिहान नहीं भला है, ठीक ना। <laughs> देखिए अगला है थर्टी वन नंबर, लोकगीत कर माने की हवा है? तो लोकगीत कर माने की हवा है? लोकगीत कर माने हवा है जे गीत आदिकाल से चली आ रही है, ठीक ना, जो गीत जो है हमारी आदिकाल से चली आ रही है, चलल आ रहल है, ओकरा लोकगीत कहल जाए है। जैसे कर्मा कर गीत हमनी गावे है, ठीक ना, टुसु गीत गावे है, तो यह सब गीत के हमनी लोकगीत कहल जा है, जे हमनी प्राचीन काल से चलल आ रहल है, हमनी पूर्वज से चलल आ रहल है। आगू है लोक कथा ककरा कहल जा है। तो लोक कथा जेकर रचनाकार के पता नहीं चल है ओकरा हमनी लोक कथा कहै है। मतलब कि कोई विशेष व्यक्ति एकरा नहीं गावल जा है, कोनो विशेष व्यक्ति का नाम से नहीं दियल गेल है, ओकरा लोक कथा कहल जाथिन, ठीक ना। तो समझ गेल है भैया कि लोक कथा ककरा कहल जा है। लोक कथा यहीटा हो गेलै। आगू है कि करम झूमर कैसन गीत लागे। तो करम झूमर करम परब में गायल जा है, तो करम त्यौहार कर गीत लागे, ठीक ना, परब कर गीत लगे, परब त्यौहार कर गीत लगे। यहाँ कर भय जातन संस्कार कर गीत नहीं लगे इटा, और मौसम संबंधी गीतों नहीं लाए, करम गीत परब त्यौहार कर गीत लगे, तो ऑप्शन ए भ जातन। अगला है दोस्तों आपका सोहराय कौन महीना मनवल जा है। तो सोहराय जो है किस महीने में मनाया जाता है? कार्तिक महीने में, कार्तिक महीने में सोहराय मनाया जाता है। चलिए मैं एक चीज़ आपको दे रहा हूँ टास्क कि कार्तिक महीना को हम लोग इंग्लिश भाषा में क्या कहते हैं, वो चीज़ आप लोग को बताएगा। ये जो कार्तिक आ गया, ठीक ना, कार्तिक को तो हिंदी में कार्तिक बोलते हैं, तो इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं। अगला है खोरठाई सोहराय गीत के कहल जा है। तो खोरठा में हम लोग सोहराय सोहराय गीत को क्या बोलते हैं? सोहराय गीत को बोलते हैं चाचर गीत। क्या गीत बोलते हैं? चाचर गीत। दोस्तों झारखंड में सोहराय शायद ही कोई व्यक्ति ऐसा होगा जो नहीं जानता होगा सोहराय, जो कि पूरा फेमस है झारखंड में। अगला है एकर में कौनटा खोरठा लोक कथा लगे। एकर में कौनटा खोरठा लोक कथा लगे? तो धनेक गरब, धनेक गरब आर बामन आर भूत, बामन आर भूत, ये दोनों जो हैं दोस्तों, ये दोनों यानी कि सी नंबर दुगो, दुगो, ये दोनों टा लगे खोरठा कर लोक कथा। बाम मतलब कि एक तरह से कहानी होता है, लोक कथा हम लोग बोल सकते हैं। लोगों द्वारा कही जाने वाली कथा को लोक कथा कहा जाता है और इसका कोई विशेष व्यक्ति जनक नहीं होता है। अगला है करम परबे कौन गाछ कर पूजा करल जाए। तो सिंपल सी बात है, करम गाछ कर। करम गाछ मतलब कि करम का एक पेड़ होता है। अगर आपको नहीं मालूम है तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको दिखा दूंगा वीडियो के माध्यम से, शॉर्ट वीडियो के माध्यम से। अगला है बावरी परब कौन महीना मनवल जा है। तो बावड़ी परब जो है दोस्तों, हम लोग पुष महीने को बावड़ी को ही पुष कहा जाता है, ठीक ना। जनवरी का जो महीना होता है जिसे आप लोग मकर संक्रांति कहते हैं, बस उसी को बावड़ी परब भी कहा जाता है, पूस परब भी कहा जाता है। तो जो भी आपको कहने का मन करे, असम में आपको मालूम है बिहू कहा जाता है, तो बहुत सारे नाम हैं अलग अलग राज्यों में, झारखंड में इसको बावड़ी परब कहा जाता है। अगला है मकर संक्रांति कर समय कौन परब मनवल जा है? तो मकर संक्रांति के समय सोहराय परब मनाल जा है? नहीं, टूसू परब मनाल जा है। हम लोग टूसू भसाने जाते हैं ना नदी में, तो बस टूसू परब मनवल जा है कब? मकर संक्रांति के, यानी कि बौड़ी के समय, पूस परब में। अगला है करम परबे कौन फूले पूजा करल जा है? तो करम परब में किस फूल को पूजा किया जाता है? धान के फूल को पूजा किया जाता है, ठीक ना, धान के फूल को पूजा किया जाता है। आप लोग देखे होंगे कि जब धान में आपका ठीक अब जैसे कि बाली उसमें आएगा उसी टाइम उसको लाया जाता है और पूजा किया जाता है, आपके गांव में भी होता होगा। अगला है बिहा गीत कैसन गीत लगे? तो बिहा गीत एक संस्कार का गीत है, संस्कार गीत, ठीक, हमारा कल्चर है। अगला है लोक कथा धनेक करब, लोक कथा धनेक करब कर मुख्य पात्र कर नाम बतावा। लोक कथा धनेक करब का मुख्य पात्र है, देखिए ये आपका किताब से है, अब आप इसके लिए किताब पढ़ना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है झारखंड पुलिस में। तो ये हो गया चिमटू, चिमटू जो है इसका मुख्य नायक है धनेक करब का। अगला है लोक कथा कौवा आर गुदुमुचू, इसका जो कैसन कथा है तो ये एक मनोरंजन कथा है, यानी कि इंटरेस्टिंग है, काफ़ी मज़ेदार है। अगला है अंगना कादा करेक माने हव है, अंगना कादा करेक माने हव है घूर घूर के आवे। हमने के अंगना कादा कर दिला है, मतलब कि घूर घूर के आप ही के अंगने, मतलब आप ही के सामने आ रहा है, ठीक ना, तो इसी को बोलते हैं घूर घूर के आवेक। अगला है, देखिए मैं फिफ्टी क्वेश्चन ही कराऊंगा ताकि वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को टू पार्ट में कर दूंगा, एक पार्ट वन एक पार्ट टू। पार्ट वन में रहेगा फिफ्टी क्वेश्चन, पार्ट टू में रहेगा फिफ्टी टू हंड्रेड क्वेश्चन। तो है पैंतालीस नंबर की जरल ऊपरे नून छिड़का की अर्थ हुआ है। तो हम लोग बोलते हैं कि जले पे नमक छिड़क रहा है तुम, इसका मतलब है कि दुख है आपके ऊपर और उसके ऊपर भी दुख दे रहा है। तो दुखे ऊपरे आरो दुख आवेक, दुखे ऊपरे आरो दुख आवेक। पहले से कोई व्यक्ति दुखी है और उसके ऊपर आप और दुखी कर रहे हैं, तो हम लोग बोलते हैं कि जड़े पे जले पे नमक छिड़क रहा है यार तुम। अगला है चरका कूटे ललका उसकावे, जो ढेंकी में हम लोग कूटते हैं ना, ढेंकी मतलब समझते होंगे, अब तो मिक्सी आ गया, वहाँ पे गुणी को कूटा जाता है और रोटी पकवान पकाए जाते हैं। तो चरका कूटे ललका उकसावे, बुझावल के अर्थ बतावा। तो ये एक बुझावल है, इसका अर्थ है कि दांत और जीभ। जिस प्रकार दांत जो है हमारा चरका कूटने का काम करता है, कूटते हैं ना हम लोग खाना को काटते हैं, और जीभ क्या करते हैं, उकसाने का काम करता है। तो आप इसे पूछ सकते हैं किसी को कि चरका कूटे और ललका, देखिए चरका, चरका मतलब सफ़ेद सफ़ेद दांत हो गया और ललका मतलब लाल लाल जीभ हो गया। तो चरका कूटे और ललका उकसावे, इसका मतलब क्या हुआ? तो आप पूछ, पूछ सकते हैं अपने घर वालों को या अपने फ्रेंड को। तो इसका होता गया कि दांत और जीभ, दांत और जीभ, जिसका थोड़ा सा होगा वो बता देगा तुरंत सोच के। अगला है सैंतालीस नंबर, उगल सूरज डूबल जाए कहावत के माने की होवे है? तो उगल सूरज डूबल जाए कहावत का माने होवे है सब दिन बराबर ना होवे है, सब दिन बराबर ना होवे है, ये आप सभी को मालूम ही होगा। आरो मुंडारी <laughs> सॉरी आरो मुंडरी बेलतर, तो इस कहावत का मतलब क्या होता है? <laughs> मतलब कि एक बार धोखा खाने के बाद व्यक्ति चेत जाता है, इसलिए कहते हैं कि आरो मुंडरी बेलतर या फिर आरो मुंडरा बेलतर, मतलब कि आपका समझ गए इनके धोखा खा गए बस भाई, अब नहीं खाएंगे। अगला है काम पियारा की चाम पियारा लोक बाइन के अर्थ है, लोक बाइन के अर्थ की है, काम प्यारा की चाम प्यारा। इसका मतलब हो गया कि हुनर का गुणगान करना चाहिए, हुनर का गुणगान करना चाहिए। ये मत देखिए कि उसका चमड़ी का रंग कैसा है, ये देखिए कि उसका काम कैसा है। इसलिए कहा गया है कि काम प्यारा की चाम प्यारा, मतलब कि व्यक्ति का रंग नहीं देखना है, आपको उसका काम देखना है, हुनर देखना है, हुनर का गुणगान करना। अगला है फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, मैं इतना ही करूंगा, उसके बाद नहीं करूंगा, वीडियो पार्ट टू में करूंगा। लोक कथा धनेक गरब, लोक कथा, कथा का नाम है धनेक गरब के पात्र चमटू हाट ले कौन चीज कीन के आनल। तो जब वो बाजार जाता है चमटू, जो कि इस कहानी का धानेक गरब का मुख्य पात्र है, मुख्य नायक है, मुख्य हीरो है, तो वो जब बाजार जाता है तो वहाँ से एक बंदर खरीद के ले आता है। आप लोग सुने होंगे कि सब्जी खरीदता होगा, ये तो बंदर ही खरीद के लेते आया है। तो दोस्तों बस ये वीडियो में इतना ही, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर दें। आपको यहाँ पे कंप्लीट कंपटीशन का प्रोवाइड कराया जाएगा सिलेबस। बस आप हमारे साथ जुड़े रहिए और पंद्रह दिन के अगर आपको रिजल्ट मिलने लगेगा, देखिएगा कि आपका खोरठा जो है पूरी तरह से स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए, अपने हक के लिए लड़िए, खुद भी आगे बढ़िए, देश और राज्य को आगे बढ़ाइए। Thank you for watching this video, bye bye.